नमसकार दोस्तों मैं आप सभी का चेर पर चेर दोस्तों पस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बहती महतोपून जानकारी को लेकर के जी हां पिसी भी बीमारी का रामबाण इलाज है जो आज हम आपको तेल बता रहे है ये इस तेल में छुपे हैं अनेको फायदे हमें किसी भी बीमारी का कारगर इलाज आप घर बैठे कर सकते हैं तो आपको शायद हमारी बातों पर यकिन नहीं होगा लेकिन ये सच है हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐस से ओयल के बारे में जिसमें गंभीर से गंभीर बीमारीयों से लड़ने की शमता होती है जिहां कलोंजी का तेल कलोंजी का इतिहास सालों पुराना है सदियों से इसका उपयोग मसाले और दवाईयों के रूप में किया जा रहा है इसके और शद्यों गुनों के चलते हीं कहा जाता है कि कलोंजी के तेल में हर मर्ज का इलाज है सिवाए मौत के कलोंजी का तेल पोशक्ततों से भरपूर होता है कलोंजी में कार्बोहाइटरेट, प्रोटीन, वसा जैसे हंड्रेट से भी ज्यादा महतोपून पोशक्ततों पाये जाते हैं जो हमारे शरीर के रोग प्रतिरोधक शमता को मजबूत करते हैं रामबन और शदि के रूप में प्रयोग होती है ये कलोंजी का तेल कैंसर, डाइबिटेज, सर्दी, जुकाम, पीलिया, बवासीर, मोत्याबिंद की आरमभिक अवस्था, कान के दर्द, सफेद दाग, लकवा, माईग्रेन, खासी, बुखार, गंजापन जैसी बीमारियों से लडने की शमता रखता है, आईए जानते हैं सबसे पहले कैंसर में कैसे कारे करता है, कलोंजी का तेल शरीर में कैंसर की कोशिकाओं को विक्सित होने से रोकता है, और उन्हें नश्ट करता है, यह कैंसर रोगियों में स्वस्थ कोशिकाओं की रक्षा करता है, कैंसर से पि प्रद्य गुणों की जांच के लिए अमरीका में एक शोध के दोरान HIV पीडित व्यक्तियों को रोज कलोंजी लहसुन और शहद का कैपसूल दिया गया कुछ दिनों बाद यह पाया गया कि पीडित व्यक्ति में शरीर के रक्षा करने वाली T4 और T8 लिंफेटिक को शिकाओं की संख्या में आश्चर्य जनक रोप से बढ़ोत्तरी हुई थी इसके बाद खासी और दमा में खासी और दमा की शिकायत होने पर छाती और पीठ पर कलोंजी के तेल की मालिश करें तीन चम्मच कलोंजी का तेल रोज पिएं और पानी में तेल डाल कर उसका भाप लें साथ इस चून को रोज नाश्टे के पहले एक महीने तक लेने से आराम मिलता है इसके बाद किड्नी एश्टोन के लिए पाव भर पीसी होई कलोंजी को शहद में अच्छी तरह से मिला लें इसमें दो चम्मच मिश्रन और एक चम्मच कलोंजी के तेल को एक कप गर्म पानी साथ मिला का रोज नाश्टे से पहले लें गुर्दे की पथरी से परिशान लोगों को कलोंजी का तेल फायदा करता है इसके बाद हरदय रोग और बलड प्रेशर में जब भी कोई गर्म पेय में उसमें एक चम्मच कलोंजी का तेल मिला लिया जाए तीन दिन में एक बार पूरे शरीर पर तेल से मालिश की जाए आधा घंटा धूब का सिवन किया जाए लगातार एक महने तक अगर ऐसा आप करते हैं तो पीडित को आराम मिलता है यानि कि हरदय रोग और बलड प्रेशर कंट्रोल में आ जाता है सफे दाग और कुष्ट रोग शरीर पर सफे दा पर पूरी तरह से खत्म हो जाएगा आखों की समस्या के लिए रोज सोने से पहले पलकों और आँखों के आसपास कलोंजी का तेल लगाने और एक चम्मच तेल को एक कप गाजर के रस के साथ एक महिने तक लेने से नेत्र रोग से पीडित व्यक्ति को फायदा होता है मानसिक तनाव को दूर करता है यह जिहां एक चाय की प्याली में एक बड़ी चम्मच कलोंजी का तेल डाल कर लेने से मन शान्त होता है और तनाव कम होता है एक चम्मच तेल सो ग्राम उबले हुए पुदीने के साथ खाने से यादाश्ट अच्छी होती है इस्त्री के गुप्त रोगों के लिए इस्त्रियों के रोग जैसे श्वेत प्रदर रक्त प्रदर डिलिवरी के बाद दुर बलता इमवं रक्त स्तराओं में कलोंजी का तेल काफी फायदे मन होता है थोड़े से पुदीने की पत्यों को दो गलास पानी में डाल कर उबाले आधा चमच कलोंजी का तेल डाल कर दिन में दो बार पिएं बेंगन, अचार, अंडा और मचली से परहेज करें यानि कि ध्यान रखें कि आपको मांसाहारी भोजन का सिवन नहीं करना है इसके बाद पुरूशों के गुप्त रोगों में सुप्न दोश, स्तंभन दोश, नपुन सक्ता जैसे रोगों में एक कप सेव के रस में आधा चमच तेल मिला कर दिन में दो बार 21 दिन तक पिएं थोड़ा सा तेल गुप्तांग पर रोज मलने से फायदा होता है बालों की समस्या को भी ये दूर करता है जी हाँ, बालों में निम्बू का रस अच्छी तरह से लगाएं, 15 मिनट बाद बालों को शैंपू कर लें, एवं अच्छी तरह से दो कर सुखा लें सुखे बालों में कलोंजी का तेल लगाएं, एक सब्ताह के उपचार के बाद बालों का जहरना बंद हो जाएगा बालों में रूसी होने पर 10 ग्राम कलोंजी का तेल, 30 ग्राम जैतून का तेल, हलका गर्म करें उसमें 30 ग्राम पीसी हुई महंदी को मिला कर बालों में लगाएं और आधे घंटे बाद बालों को धो करके शेंपू कर लें इसके बाद है सुंदर और आकरशक चेहरे के लिए जियाँ एक चमच कलोंजी का तेल लिजे एक चमच जैतून का तेल मिला लिजे उसमें और चेहरे पर मसाज कीजे एक घन्टे बाद चेहरे को दो लिजे कुछ दिनों में आपका चेहरा चमक उठेगा तो देखा आपने पॉलोंजी के तिल का इस्तेमाल करें आप स्वस्थ रहेंगे जहां दोस्तों तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महतोपूर्ण जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद न नमस्कार दो तो